नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं amish devgan और आप देख रहे हैं देश का सबसे प्रतिष्ठित और देश का नंबर वन कार्यक्रम आर पार। परंपरा लोकतंत्र की, प्रतिष्ठा सदन की और अनुशासन राजनीति का। हम सब ने अपने नेताओं से यही उम्मीद लगा रखी है, लेकिन क्या परंपरा, प्रतिष्ठा और अनुशासन वाला नियम तोड़ने का भरपूर प्रयास हो रहा है? क्योंकि हर दिन सदन के भीतर तू तू मैं मैं वाली टक्कर देखने को मिल रही है। जनता के मुद्दों की जगह सियासी टकराव हो रहा है। आज भी सदन में पहले akhilesh yadav वर्सेस anurag thakur की टक्कर हुई, इसके बाद rahul gandhi बनाम anurag thakur वाला anurag thakur वाला सियासी सीन दिखा। विपक्ष देश के हर व्यक्ति की जाति जानना चाहता है, लेकिन संसद में इसी जाति के मुद्दे पर akhilesh yadav उखड़ गए, भड़क गए और कहते हैं कि आप किसी की जाति कैसे पूछ सकते हैं। लेकिन मुद्दा सिर्फ संसद में टकराव का नहीं है व्यूअर्स। दिल्ली में मौत के सिस्टम पर भी एक दूसरे पर उंगली उठाने का सिलसिला जारी है और उधर यूपी में चचा को गच्चा वाली जोरदार सियासत हो रही है। लेकिन बड़ा प्रश्न है कि क्या इस टकराव वाली राजनीति से जनता के मुद्दों का समाधान हो पाएगा, आपके मुद्दों का समाधान हो पाएगा? आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस। विपक्ष बनाम सरकार, जंग हो रही है जोरदार और धारदार।
आज सियासत में चौतरफा एक्शन दिखा। शुरुआत हुई यूपी विधानसभा में योगी आदित्यनाथ की चुटकी से।
पहले तो आपके चयन के लिए मैं आपको बधाई देता हूं। ठीक है, अलग विषय है कि आपने चचा को गच्चा दे ही दिया। चचा बेचारा हमेशा ही ऐसे ही मार खाता है।
तीन वर्ष में आपके संपर्क में रहे तो गच्चा तो आपने भी दिया। देख लेना 27 में समाजवादी पार्टी फिर से हरा देगी। डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं वो आपको फिर गच्चा देंगे।
तो दिल्ली में akhilesh yadav ने मोदी सरकार के खिलाफ मोर्चा संभाला।
सरकार खुद स्वीकार करती है स्कीम ठीक नहीं है, तभी वो अपनी अपनी सरकारों से कह रहे हैं कि अग्निवीर वाले जो लौट करके आएंगे उन्हें कोटा दीजिए, आप नौकरी दीजिए। खुद मिलिट्री स्कूल का पढ़ा हूं और आप परमवीर चक्र की बात कर रहे हो तो हम भी तमाम नाम गिना सकते हैं कि कितने परमवीर चक्र उत्तर प्रदेश से हैं।
माननीय सदस्यों से मैं आग्रह कर रही हूँ आपस।
ये तो केवल मिलिट्री स्कूल गए हैं। मैं आज भी टेरिटोरियल आर्मी के 124 सिख रेजिमेंट में कैप्टन के रैंक पे अपनी सेवाएं दे रहा हूं। ओबीसी की बात, ओबीसी की बात, जनगणना की बात बहुत की जाती है। माननीय सभापति जी, जिसकी जात का पता नहीं वो गणना की बात करता है।
जितना मेरा आप लोग इंसल्ट करना चाहते हैं आप खुशी से करिए, आप रोज करिए, मगर एक बात मत भूलिए, जाति जनगणना को हम यहां पास करके दिखाएंगे।
इनसे ये पूछना चाहता हूं, आपने जाति कैसे पूछ ली है बताइए बस। आप जाति कैसे पूछ सकते हैं? आप बताएं जाति कैसे पूछ सकते हैं? आप पूछ के दिखाओ जाति तो हम।
इस बीच केजरीवाल के समर्थन में विपक्ष ने साझा ताकत दिखाने की कोशिश की।
अगर बीजेपी में ये भ्रम है कि पुलिस के डर से हम पीछे हट जाएंगे तो उनका भ्रम आज इस सभा ने तोड़ दिया है। निष्पक्ष निर्वाचन अगर पिछले 2024 में होता तो वो विरोधी पक्ष में होते और हम सब सत्ता पक्ष में होते। इनकी सरकार बुजदिल सरकार, पांच साल ये टिकने वाले नहीं हैं।
केजरीवाल जी को नहीं जेल में डाला है, देश के लोकतंत्र को जेल में डाला है।
उधर दिल्ली के मौत के सिस्टम में जान गंवाने वाले तीन छात्रों पर तू तू मैं मैं का खेल जारी है।
राजेंद्र नगर में जो हुआ वो हादसा नहीं, वो हत्या थी। उसका प्रमाण दिन प्रतिदिन सामने आ रहा है। आपराधिक लापरवाही भी रही आम आदमी पार्टी की और उसके अलावा भ्रष्टाचार भी था।
ऐसी साजिश आप रच रहे हैं कि नाले भरे रहें, बाढ़ आ जाए, कोई फर्क नहीं। तो ये किसके कहने पे किया गया? बीजेपी और एलजी के कहने पर। ये आपराधिक कृत्य है, इस पर कार्रवाई होनी चाहिए।
तो आज इन तमाम मुद्दों पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस। विपक्ष वर्सेस सरकार, जंग जोरदार।
और अब वक्त है आर पार के सुप्रसिद्ध विश्लेषण का, विपक्ष और सरकार में जोरदार जंग का। आज मैं आपको विश्लेषण बताऊंगा। यह विश्लेषण आपको पूरी कहानी दर्शकों बता के रख देगा कि बीते दो दिन में क्या क्या हुआ है। अग्निवीर पर akhilesh yadav कहते हैं अग्निवीर अच्छी योजना नहीं है, मैं मिलिट्री स्कूल से पढ़ा हूं, मुझे पता है। anurag thakur उनके सामने आते हैं, वो कहते हैं अग्निवीर में 100% रोजगार की गारंटी, ये मिलिट्री स्कूल से पढ़े हैं, मैं 124 सिख रेजिमेंट का कैप्टन हूं, यह anurag thakur ने कहा। अब मैं बढ़ता हूं आगे, सियासी चच्चा और गच्चा। शिवपाल यादव जो कि akhilesh yadav जी के चाचा हैं, मुलायम स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव जी के छोटे भाई शिवपाल यादव हर बार गच्चा खा जाते हैं, योगी आदित्यनाथ कहते हैं। शिवपाल यादव कहते हैं कि दो उप मुख्य, उप मुख्यमंत्री आपको गच्चा देने वाले हैं। अब मैं बढ़ता हूं आगे, केजरीवाल पर इंडिया अलायंस एकजुटता दिखाता है। akhilesh yadav बड़ी बात कहते हैं। akhilesh yadav कहते हैं विपक्ष को सत्ता मिली तो ईडी सीबीआई दोनों पर मैं ताला लगवा दूंगा। और बीजेपी कह रही है कि केजरीवाल के समर्थन में उतरा है ठगों का मेला, बीजेपी ने बाकायदा पोस्टर जारी किया है। लेकिन मौत वाला सिस्टम जो है उसमें दिल्ली के एलजी कुछ और कहते हैं, सौरभ भारद्वाज कुछ और कहते हैं। दिल्ली के एलजी साहब कहते हैं ड्रेनेज प्लान वाली फाइलें सौरभ भारद्वाज ने लटका रखी थी। लेकिन सौरभ भारद्वाज जी को सुनिए, मंत्री जी को सुनिए, ड्रेनेज सुधार में बीजेपी के 20 राज्य हमारा मुकाबला नहीं कर सकते।
ओल्ड राजेंद्र नगर में जो हादसा हुआ है, तीन तीन छात्रों की जान चली गई है, ये मुकाबला करा रहे हैं जनाब। लेकिन आज का बड़ा सवाल क्या है? बड़ा सवाल यह है कि आपके मुद्दे, व्यूअर्स, मैं सिर्फ आपके मुद्दों की लड़ाई लड़ता हूं, जनता के मुद्दों का बहाना और सियासत से चमकाना, हर नेता अपने आप को चमकाने की कोशिश कर रहा है और आपके मुद्दों पर बात नहीं हो रही है। इसलिए आर पार में न्यूज 18 पर amish devgan आपके मुद्दे को उठाएगा। गौरव भाटिया मेरे साथ हैं, मलूक नागर है मेरे साथ, राष्ट्रीय लोक दल के महासचिव हैं, फॉर्मर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है गौरव भाटिया, राष्ट्रीय प्रवक्ता है भारतीय जनता पार्टी के, सुप्रीम कोर्ट एडवोकेट है। तहसीन पूनावाला है, राजनीतिक विश्लेषक है। आ, मेरे साथ डॉक्टर अनुराग भदौरिया है, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के, रीना गुप्ता है, प्रवक्ता आम आदमी पार्टी की। आप तमाम लोगों का अभिनंदन है। इस चर्चा की शुरुआत करता हूं मैं आपसे। तहसीन पूनावाला, सवाल बड़ा डायरेक्ट है, पूरे देश की जाति पूछेंगे लेकिन नेता की जाति नहीं पूछी जा सकती। पूरे देश की जाति पूछी जा सकती है लेकिन विपक्षी नेताओं की जाति नहीं पूछी जा सकती, उसमें सदन पे हंगामा होगा। जवाब तहसीन पूनावाला।
Thank you Amish जी, आपके शो में मुझे शिरकत करने का मौका मिला इसलिए। कास्ट सेंसस 2011 में जब जब सेंसस 2011 में हुआ और कास्ट सेंसस जब हुआ तब भाजपा ने उस पर ऑब्जेक्शन लिया था। उसमें भाजपा ने कुछ ऑब्जेक्शन लेकर कहा उसमें एरर्स था। एरर्स सॉर्ट होने के बाद फ्लोर ऑफ द हाउस पे rajnath singh जी ने कहा था कि 2014 के बाद जो भी सरकार आए उसको रिलीज़ करे।
जी
2014 के बाद जब rajnath singh जी गृह मंत्री बने देश के, उनकी जिम्मेदारी हुई, उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस कहा कि कुछ ही सालों में, क्योंकि 2021 में दूसरा सेंसस होना है, उसके पहले हम इसे रिलीज़ करेंगे। अब हम आ गए 2024 के अंदर, सेंसस भाजपा के पास है, कांग्रेस गलत, सपा गलत, अरविंद केजरीवाल गलत, हेमंत सोरेन गलत, सारे गलत। rajnath singh जी ने ये बात फ्लोर ऑफ द हाउस कही थी, ये वादा है भाजपा का, भाजपा इसको रिलीज कर दे। कास्ट सेंसस उनके पास डेटा पड़ा हुआ है, क्यों रिलीज नहीं कर रही? मैं आपको बता रहा हूँ क्यों रिलीज नहीं कर रही, यहाँ पे अपनी बात समाप्त करता हूँ। क्योंकि आप कोई भी एक सूबा ले लीजिए, चलो उदाहरण के तौर पर हम उत्तर प्रदेश ले लेते हैं। आपके व्यूअर्स को मैं चैलेंज देता हूं, वो इस वक्त अपना मोबाइल निकाले, चैट जीपीटी या गूगल निकाले, जितने भी एसपी है देख ले, देख ले कितने एसपी दलित है या ओबीसी समाज से आते हैं सारे उत्तर प्रदेश में, देख ले कितने वाइस, एक अमित जी प्लीज, अमित जी, अमित जी 10 सेकंड, 10 सेकंड, अमित जी 10 सेकंड, मेरी बात समाप्त होने दी।
मैं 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 कहता हूं आपकी बात को ऊपर रखता हूं। तहसीन, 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 मैं बिल्कुल एक सब मेरा प्रश्न है, मैं मैं बिल्कुल आपको मैं दोबारा आप ही से प्रश्न पूछ रहा हूं।
नहीं नहीं अमित जी प्लीज, नहीं नहीं आई रिक्वेस्ट यू, नहीं नहीं ये मेरा पंच लाइन था, मेरा पंच लाइन में आपने रोक दिया।
नहीं नहीं, सवाल का जवाब तो देंगे। मैं तो कह ही नहीं रहा कि सेंसस की बात है, मैं कह ही नहीं रहा कि मैं कह ही नहीं रहा कि जातिगत जनगणना होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए। मैं सवाल आपसे बड़ा सीधा पूछ रहा हूं, अगर पूरे देश की जाति पूछी जा सकती है, विपक्ष के नेताओं की जाति नहीं पूछी जा सकती, वो आउट ऑफ रीच है इस मुद्दे पर।
मैं आपसे मैं उसी का जवाब दे रहा हूँ, मैं उसी का रीच, मैं उसी का जवाब दे रहा हूँ, कोई आउट ऑफ रीच नहीं, मैं उसी का जवाब दे रहा हूँ।
जी बिल्कुल।
मैं अपने जवाब समाप्त होने दीजिए प्लीज़। आप जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके वाइस चांसलर देख लीजिए, अगर जितने हमारे दलित सिटीजन्स प्रोफेसर्स हैं, अगर उतने वाइस चांसलर आपको मिल गया उस उनके संख्या के अनुसार, मैं अपना नाम इस शो पे बदल दूंगा, मैं आपके शो पे आना बंद कर दूंगा, उतने दलित वाइस चांसलर्स आपको मिलेंगे। चलो आप सुप्रीम कोर्ट में देख लीजिए, उतने आपके कितने चीफ जस्टिस दलित समाज से आए, सुप्रीम कोर्ट में देख लीजिए। आज के वर्तमान के हाई कोर्ट में देख लीजिए, जितने हमारे दलित समाज या ओबीसी समाज के है, आ, संख्या है, उतने क्या चीफ जस्टिस हाई कोर्ट्स में है।
क्यों क्यों उनको इंसाफ नहीं मिलना चाहिए? और अगर आपके जो सवाल है विपक्ष का, मैं तो आपको कह रहा हूं विपक्ष में भी होना चाहिए, Politics में भी होना चाहिए, हर जगह होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए? और Politics में क्यों सीमित रखते हैं हम?
नहीं तो विपक्षी नेता तो इसमें तो हंगामा मच गया सदन के अंदर, सदन के अंदर आज हंगामा मच गया इसी विषय को लेकर।
प्राइम टाइम एंकर्स भी देख लेते हैं। सर मेरी बात, सर मेरी, सर नहीं नहीं सर सुनिए ना, आपका सर आप, हाँ सर एक सेकेंड, हाँ मैं
इस जब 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 इस पर बात हुई तो अखिलेश जी भी गुस्सा गए और राहुल जी को भी गुस्सा आ गया। उन्होंने बोला राहुल जी तो मुझे गाली दी गई है।
क्योंकि क्योंकि नहीं कोई किसी, बिल्कुल मैं आपको सिंपल चीज कह रहा हूं, जिनके पास डेटा है वो रिलीज करे। आप यहाँ की बात है, ये कौन है वो कौन है, आप आपने मुझसे सवाल पूछा, अगर मैं सवाल का जवाब दे दूं, कितने प्राइम टाइम एंकर्स दलित है, वो वो क्या उसका कितने सात बजे से नौ बजे दस बजे के शो दलित एंकर्स करते, ओबीसी करते, क्या वो मैं वही कह रहा हूं, ये बात नहीं है, बात है कास्ट सेंसस कौन कर रहा है रिलीज, बस ये कर रहे हो।
ठीक है, नहीं नहीं आप लोग नहीं नहीं ये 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 निर्णय ये ये निर्णय करें आप लोग देश में क्या चाहते हैं। नहीं क्या नहीं क्या चाहते हैं, मतलब प्राइम टाइम एंकर दलित है कि नहीं है, जज दलित है कि नहीं है, यही सवाल पूछा जा रहा है ना।
मैं चाहता हूं कास्ट सेंसस रिलीज हो जाए।
नहीं और और नहीं नहीं अगर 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 नहीं नहीं यही सवाल पूछा जा रहा है ना।
रा, मैं पूछ रहा हूं, मैं पूछ रहा हूं, ये सारे छोड़िए, कास्ट सेंसस रिलीज कीजिए।
नहीं जजेस सरकार अपॉइंट कर रही है, जजेस जजेस को सरकार अपॉइंट कर रही है, ये सवाल आएगा ना।
नहीं, वाइस चांसलर कौन कर रही है? वाइस चांसलर कौन कर रहा है?
जी जी गौरव भाटिया, गौरव भाटिया, collegium system, collegium system, okay Gaurav Bhatia, Gaurav Bhatia.
वाइस चांसलर कौन कर रहा है? वाइस चांसलर कौन कर रहे हैं? SP कौन कर रहे हैं? Commissioner कौन कर रहे हैं?
नहीं तो नहीं तो मैं सवाल जी बिल, बिल्कुल आप, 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 आपने आपने कुछ बड़े महत्वपूर्ण सवाल पूछे गौरव भाटिया।
कॉलेजियम को छोड़िए, इसके बताइए।
ये देश का सिस्टम तो 2014 के बाद बना है, 2014 से पहले तो देश का कोई सिस्टम ही नहीं था।
नहीं अमी जी, मैं जहां से शुरुआत करना चाहूंगा, हाँ मैं सबसे पहले शुरुआत करना चाहूंगा। देखिए, बालक बुद्धि, अपरिपक्व, गैर जिम्मेदार, जिसको वहां के सदन के रूल्स के बारे में भी नहीं पता है, वो इस तरह के बयान देता है जिस पे मैं आता हूं। लेकिन बधाई हो मीडिया को, और मैं मीडिया को बधाई इसलिए देता हूं कि यही rahul gandhi कहते थे मीडिया गोदी मीडिया है, और 46 मिनट तक बकवास चलती रही, rahul gandhi की झूठ चलता रहा, प्रपंच चलता रहा, और मीडिया ने लाइव दिखाया, आपके चैनल ने भी दिखाया। लेकिन amish devgan जी ये बताइए, पहले तो सीबीआई पिंजरे का तोता था कांग्रेस के समय में, अब तो वो कह रहे कि मीडिया डरा हुआ है और पिंजरे में है। क्या amish devgan जी आप घर नहीं जाते हैं, आप पिंजरे में बंधे हुए हैं? मुझे नहीं पता, मुझे लगा आप घर जाते हैं, आपके पास कमरा है, आप निर्भीकता से सवाल पूछते हैं। लेकिन नेता प्रतिपक्ष बता रहे हैं कि amish devgan पिंजरे में बंद है, वो पिंजरा कहाँ है बताइएगा जरूर सारे दर्शकों को। अब मैं आता हूं तथ्यों पे। देखिए, आज ये पूछा जाना चाहिए, किसानों पे पहले बात करते हैं। एमएसपी, स्वामीनाथन जी की रिपोर्ट आई 2006 में, 8 साल ठंडे बस्ते में रही, नरेंद्र मोदी जी ने एमएसपी लागू किया और स्वामीनाथन जी ने धन्यवाद दिया नरेंद्र मोदी जी को। पहला तथ्य। दूसरा तथ्य, पचास हजार करोड़ रुपए कर्जा माफ करेंगे। जब 2009 का चुनाव आ रहा था उससे पहले घोषणा करी, घोटाला कर दिया। हमने आज जेपी नड्डा जी ने संसद के पटल पर बताया है, केवल प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि में साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए लगभग दिया है किसानों को। अब साढ़े तीन लाख करोड़ ज्यादा है या पचास हजार करोड़ ज्यादा है, ये प्लीज तय कर लीजिए। अब आते हैं पिछड़े समाज पे। नरेंद्र मोदी जी तो पिछड़े समाज से आते हैं, उनको गाली काहे देते हो? देश के प्रधानमंत्री भी हैं, पिछड़े समाज से भी आते हैं, तो ये नफरत क्यों है? दूसरी बात, लीडर ऑफ ऑपोजिशन बनाना था, rahul gandhi को क्यों बनाया? बना देते किसी पिछड़े समाज के व्यक्ति को। अरे सपा आपके साथ है, जब से पार्टी बनी है अमीश जी, यादव परिवार के बाहर का अध्यक्ष नहीं दे पाए। लालू प्रसाद यादव साथ में हैं, उनकी पार्टी में क्या कोई पिछड़े समाज से यादव परिवार के बाहर का सदस्य बना है? नहीं बना है। और सेंसस पे बता दूं, 2011 में सेंसस हुआ था, पी चिदम्बरम ने उसका विरोध करके कहा इसे सार्वजनिक ना करो, देश को खतरा है। कर्नाटका में कास्ट सर्वे हुआ है, डीके शिवकुमार और सिद्धारमैया में आपस में लड़ाई चल रही है और ज्ञान दे रहा है संसद के पटल पर कि होना चाहिए। पहले तय कर लीजिए आप करना क्या चाहते हैं। और अंत करूंगा एक बात कह के, राजीव गांधी फाउंडेशन मैंने पेज खोला हुआ है, इसके सदस्य कौन है बताइए?
ठीक है,
सोनिया गांधी, मनमोहन सिंह, पी चिदम्बरम, सुमन दुबे, अशोक गांगुली, मोंटेक सिंह आलूवालिया, rahul gandhi, प्रियंका गांधी वाड्रा और विजय महाजन। मतलब 9 में 3, 33% तो आरक्षण यहां गांधी परिवार का है। और कितने पिछड़े समाज से, एससी एसटी से है बता दे। राजीव गांधी फाउंडेशन तो सब सोनिया गांधी के हाथ पे है, बताइए।
ओके ओके। देखिए मतलब जिसे कहते हैं ना कि हींग लगे ना फिटकरी रंग चोखा है, ये कहावत मैं इसलिए बोल रहा हूं, ए, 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 एक सेकंड, मैं तहसीन पूनावाला, ये कहावत मैं इसलिए बोल रहा हूं कि अपना कुछ जा नहीं रहा, सदन में इस बात को कर दो, और अपनी पॉलिटिकल पार्टीज में कुछ फॉलो नहीं हो रहा, लेकिन ये सदन में इस बात को कर दो।
और आप पिंजरे में बंद है ये भी बताइएगा।
उसके बाद अभी आपने भी, अभी आप भी आए, आपने बोला देखिए मीडिया में कितने दलित हैं, मीडिया मीडिया में दलित का 2014 के बाद से नहीं आ रहे हैं क्या? क्या 2014 के बाद से नहीं आ रहे हैं? 1947 के बाद से देख लेते हैं क्या हिसाब किताब है पूरा, ठीक है। और आपने जजेस की बात करी, क्या 2014 के बाद से जजेस नहीं आ रहे हैं?
I agree, I agree with you,
हम दो उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पूरा देख लेते हैं। और इस देश के अंदर आरक्षण का विरोध किसने किया था, मैं बताऊंगा कि आप बताएंगे?
I agree,
स्वर्गीय राजीव गांधी ने।
I agree with you Amish ji. मैं तो
तहसीन पूनावाला जी
मैं अपनी मैं अपनी मैं अपना जवाब देता हूँ अमीश जी, मैं तो आपसे बिल्कुल इत्तेफाक रखता हूँ।
बिल्कुल।
मैं कह रहा हूँ कि अगर 1947 से मैं दो 1947 से 2014 तक कुछ चीज़ें नहीं हुई इंप्लीमेंट, क्या उसका मतलब है 2014 के बाद नहीं होना चाहिए इंप्लीमेंट?
नहीं, कर्नाटका का जो कास्ट सर्वे पड़ा है वो कब सार्वजनिक होगा, वो तो हो
10 साल से तो माननीय प्रधानमंत्री जी जी नरेंद्र मोदी जी और पिछले और पिछले
Gaurav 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 Gaurav
सकता है तहसीन।
अमित जी यार मैं ऐसे शो नहीं करता हूँ अमित जी मैं
Gaurav Gaurav Gaurav
कर्नाटका का कास्ट
ऐसे
Gaurav Gaurav Gaurav
सर्वे
नहीं करता हूँ शो, आप जानते हो मैं आपके Show में मैं
Gaurav, allow him to make his point.
नहीं, कोई शो ऐसा नहीं, सवाल पूछे जाएंगे।
सारे सवाल के जवाब दूंगा।
कर्नाटका का कास्ट सर्वे हुआ था, उसको सार्वजनिक क्यों नहीं करते, ये सवाल है, पूछिए उनसे।
अमित जी अगर हो गया तब मैं बोलूंगा, क्योंकि अमित जी अगर हो गया,
Tehseen, Tehseen make your point.
Amit ji मैं अगर हो गया तो मैं उसका जवाब दे रहा हूँ। Thank you. 2014 से 2024 तक माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी थे, rajnath singh जी ने कहा हम इसको रिलीज करेंगे। क्या चिदम्बरम जी के बोलने पे, सोनिया जी के बोलने पे, राहुल जी के बोलने पे, उस वक्त राजीव गांधी जी ने अपोज किया, नेहरू जी ने अपोज किया, इसलिए उन्होंने आज मोदी जी रिलीज नहीं कर रहे कास्ट सेंसस।
क्या मूर्खों वाली बातें करते हैं तहसीन, आपने क्यों नहीं किया ये सवाल पूछ रहे हैं।
ये ये कोई ये कोई बात हुई, ये कोई लॉजिक? सर अमित जी यार आप मुझे बुलाए, मैं आपके शो पे रहूं, मैं अपना जवाब दे दूं।
देखिए ऐसा है तहसीन, इधर उधर मत घुमाओ, सवाल क्या है जान लो। इंदिरा गांधी ने विरोध किया, राजीव गांधी ने विरोध किया, 2011 का सेंसस आपने क्यों नहीं सार्वजनिक
अमित जी आप, आप उनको बोलने दीजिए, उनका हो गया उसके बाद मुझे चांस दीजिए। अमित जी हो गया तो आप मुझे बता देना।
Okay, ठीक है, आपका वैलिड,
किया और कर्नाटका वाला कास्ट सर्वे क्यों नहीं सार्वजनिक
अमित जी
आपका वैलिड सवाल है।
किया, ये सवाल है, इस पे उत्तर दीजिए।
लेट तहसीन पूनावाला, तहसीन पूनावाला को आप 40 सेकंड का वक्त दे, वो जवाब देंगे। वो बोले कर्नाटक भी नहीं कर रहा, हिमाचल की सरकार भी नहीं क्यों कर रही, इसका जवाब तहसीन, तहसीन पूनावाला ऑन स्क्रीन।
दो, मैं सारे सवाल के जवाब देता हूँ प्लीज। मैं कभी कोई चीज को अवॉइड नहीं कर रहा, लेकिन जब मैं बोल रहा हूँ प्लीज मेरा फ्लो ना टूटे। मैंने किसी के बीच में कभी आपके शो में नहीं बोलता हूँ।
जी जी जी, make make your point.
I think it's I think thank you. Number one, मैं कह रहा हूँ कांग्रेस गलत, मैं कह रहा हूँ स्वर्गीय शहीद राजीव गांधी जी गलत, इंदिरा जी गलत, नेहरू जी गलत। चलो मान ली, इसलिए वो पावर के बाहर गए, सत्ता के बाहर गए। अब तो सत्ता में माननीय नरेंद्र मोदी जी है, उन्होंने क्यों नहीं किया रिलीज? हम वर्तमान की बात नहीं करेंगे, हम जो पास्ट में गलती उसकी बात करेंगे। अगर यही पैमाना है तो rahul gandhi उन्हीं के बेटे शहीद राजीव गांधी के बेटे कर रहे, कह रहे, कर रहे इसे रिलीज, तो कीजिए ना इसे रिलीज। बिहार में किसकी सरकार थी? कांग्रेस की थी ना जब रिलीज हुआ। अब रिलीज होने के बाद बिहार के अंदर क्या उस अनुसार आपने नौकरियां दी, क्या उस अनुसार आपने पद दिया? आपने नहीं दिया। किया ना बिहार में रिलीज कांग्रेस और आरजेडी की सरकार ने, और नीतीश जी ये साइड आ गए तो आप पद और नौकरी नहीं दे रहे।
जी तहसीन
पहली बात। दूसरी बात, मैं आपसे बिल्कुल इत्तेफाक रखता हूँ अमित जी, ये 2014 के बाद की इनजस्टिस नहीं है, 2014 के पहले की इनजस्टिस है। पर क्योंकि पहले इनजस्टिस हुआ इसका मतलब 2014 के बाद उसको न्याय नहीं मिले, उसको जस्टिस नहीं मिले। अगर हमें जस्टिस देना है हमारे फेलो सिटीजन्स को, हमारे देश के नागरिकों को, तो जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। मैं अपनी बात समाप्त करता हूं, एंकर्स को छोड़ दीजिए, मैं सिंपल सवाल से अपनी बात को समाप्त करता हूं। जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है जो सीधे सीधे मोदी जी के नीचे आते हैं, वहां पे दलित समाज और ओबीसी समाज के वाइस चांसलर्स क्यों नहीं है जितनी उनकी संख्या है उतनी? इसका जवाब दे दीजिए, क्योंकि आप नहीं चाहते वो लोग आए।
सर, नहीं नहीं, आप, आप आपने बोला, आपने बोला मीडिया में भी इनजस्टिस हो रहा है।
ये तो मोदी जी के हाथ में है।
मैं 23 साल से मीडिया में हूं, मैंने और मैं एडिटर रहा इससे पहले एक चैनल के अंदर, अभी इस चैनल में संपादक हूं।
मैं प्राइम टाइम एंकर्स की बात कर रहा हूं।
एक बात बता रहा हूं, पिछले 23 साल से मैं मीडिया के अंदर हूं और काम कर रहा हूं।
आप बिल्कुल
पहले रिपोर्टर, फिर उसके बाद आ, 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 न्यूज एडिटर और आज मैनेजिंग एडिटर। मेरा सब, मेरा, मैंने आज तक किसी किसी की जाति पूछ के उसको, उसको जर्नलिज्म के काम में नहीं दिया, सिर्फ उसके काम को देख के दिया।
जी जी
मुझे नहीं पता ये किस युग की आप बात कर रहे हैं और किस युग की आप बात नहीं कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन, लेकिन गौरव भाटिया, लेकिन देखिए, देखिए अब नहीं नहीं, एक सेकंड, मैं अनुराग अनुराग वेट कर रहे हैं अपनी टर्न के लिए।
मैं इसका जवाब दे दूं अमित जी, आपने बोला मुझे इसका जवाब देने का, नहीं नहीं मुझे जवाब देने का, आप मुझे जवाब, जवाब देने का चांस दे।
ओके ठीक है, दे दीजिए पंद्रह सेकंड का जवाब दे दीजिए।
नहीं नहीं, आपने आपने कुछ बोला, मुझे जवाब देने का चांस दे।
हाँ दीजिए पंद्रह सेकंड का जवाब, बोलिए बोलिए, हाँ बोलिए बोलिए।
दस सेकेंड, मैं दस सेकेंड जाऊंगा, मैं आपने दस सेकेंड चाहता हूं। मैं तो आपकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूं, आप तो आप तो डिजर्व करते हैं, लेकिन क्या कोई दलित एडिटर इन चीफ होना डिजर्व नहीं करता? ये मेरा आपसे सवाल है, क्यों नहीं है ये सवाल है।
तो who has stopped anyone?
मैं आप पे नहीं शर्त होता, आप आप डिजर्विंग है।
Okay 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 Gaurav, तो पर ये सर इसका एडिटर इन चीफ दलित होगा नहीं होगा, इसका सरकार से क्या लेना देना, इसका कॉम्पिटेंस से लेना देना है, इसका सरकार से कोई लेना देना नहीं है।
कैसे कैसे क्यों नहीं है? कहीं पर नहीं है दलित एडिटर इन चीफ। मैं सोशल जस्टिस की बात कर रहा हूं, उसका कास्ट सेंसस से लेना देना है।
कांग्रेस की भी सरकार नहीं है, यूपी में सपा की भी सरकार नहीं है, भाई कमाल की बात है ये तो। Okay okay Gaurav Bhatia, Gaurav Bhatia,
चलिए मैं उत्तर दे दूं।
then Anurag Bhadauria. Okay Gaurav, make your point.
देखिए किस तरह से उत्तर नहीं देते हैं, कुतर्क देते हैं। इन्होंने जुडिशरी की बात कर दी, इनको यह भी नहीं पता है कि संविधान में क्या लिखा है, independence of judiciary collegium system है। लेकिन तब भी मैं कहता हूं भारत का लोकतंत्र कितना मजबूत है। जस्टिस बालाकृष्णन पिछड़े समाज से आते हैं, वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने और अभी भी सिटिंग जज हैं, तीसरे
Yes
जब कांग्रेस की सरकार थी
नंबर पे सीनियर मोस्ट है, आगे चल के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनेंगे सीनियॉरिटी से जस्टिस गवई, वो भी पिछड़े समाज से आते हैं। लेकिन आज सवाल ये पूछा जाएगा अमीश जी, जो मैंने कहा, आप क्या आप क्या पिंजरे में हैं?
अठारह परसेंट संख्या और दो बने पच्चीस साल में।
चिल्लाइए मत, चिल्लाइए मत। मैंने अब आप वही काम कर रहे हैं, चिल्ला रहे हैं।
नहीं, मैं मैं चिल्ला नहीं रहा हूं, आपने बीच में आपने बीच में बोला इसलिए मैं बीच में बोल रहा हूं, वरना मैं नहीं बोलता।
मैंने क्या सवाल पूछा था? मैंने इनसे सवाल ये पूछा था, बीच में नहीं। हाँ ठीक है, अच्छा किया आपने कोई उत्तर नहीं दिया।
आपने मेरी बात को सिद्ध कर दिया, मैं आपको thank you बोलना चाहता हूं।
मैं आपको छोटा भाई मानता हूं, आप जो सवाल करेंगे, आप जो सवाल करेंगे मैं प्रयास करूंगा उसको उत्तर दे दूं, लेकिन मैं कुतर्क नहीं करूंगा।
पच्चीस साल में दो चीफ जस्टिस दलित समाज से।
सुनिए अमित जी, मैं एक सवाल किसानों पे बात कर रहे थे rahul gandhi, पूछना चाहूंगा किसानों पे ये बताइए, अभी एक रिपोर्ट आई है, आपके चैनल ने भी दिखाई है, कर्नाटका में पंद्रह महीने से कांग्रेस की सरकार है और बारह सौ किसानों ने आत्महत्या करी है।
जी गौरव,
एक लाख अस्सी हजार किसानों ने आत्महत्या करी थी यूपीए के दस साल में। rahul gandhi कर्नाटका क्यों नहीं जाते? क्यों वहां पे एक बार सुध नहीं लेते किसानों की? पार्लियामेंट में ओछी घटिया राजनीति करते हो, किसानों की चिंता नहीं करते, एमएसपी तुमने लागू नहीं किया, स्वामीनाथन जी ने तारीफ करी नरेंद्र मोदी जी की, हम लोग योजनाएं लाते हैं और तुम हल्की बातें करते हो। दूसरी बात, rahul gandhi ने एक बात और कही थी, उन्होंने कहा ये लोग तस्वीरों से डरते हैं। तो मैं एक बात आपको बताना चाहूंगा, तस्वीरों से तीन तस्वीरें दिखाता हूं, rahul gandhi का विकेट गिर जाएगा तीनों। पहली देखिए, यासीन मलिक के साथ है, ये कौन है? पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी, आज ये जेल में है। उसके बाद एक तस्वीर मैं और दिखाता हूं, आप मुझे बताइए अदानी।
एक बड़ी खबर, एक बड़ी खबर आ रही है, अधीर रंजन चौधरी को अचानक पश्चिम बंगाल कांग्रेस अध्यक्ष पद से हटा दिया गया है और बैठक खत्म होने के बाद अधीर रंजन चौधरी बोले, मैं बैठक से पहले अध्यक्ष था और बैठक के बाद पूर्व अध्यक्ष हो गया हूं, मुझे कोई जानकारी नहीं थी और तत्काल प्रभाव से फैसला लागू हो गया। अधीर रंजन चौधरी को अध्यक्ष पद से हटा दिया गया है। पश्चिम बंगाल में लगातार ममता सरकार के खिलाफ बोल रहे थे, वो ममता सरकार की के खिलाफ बयानबाजी कर रहे थे, उन्हें हटा दिया गया है। यह कांग्रेस का एक्शन है या ममता के खिलाफ बोलने का रिएक्शन है, यह देखने वाली बात होगी। मेरे साथ जी, ये एक तरह से अधीर रंजन चौधरी ने मोर्चा खोल दिया है कांग्रेस के खिलाफ, ऐसा प्रतीत हो रहा है। अब मेरे साथ डॉक्टर अनुराग भदौरिया। डॉक्टर अनुराग भदौरिया, जाति पूछो जनता की, नेता की जाति नहीं पूछनी चाहिए।
हम्म। देखिए, आपका सवाल गलत है।
क्यों?
आपने देखा होगा पार्लियामेंट के अंदर में भारतीय जनता पार्टी की जैसी की आदत है हमेशा डायरेक्ट इनडायरेक्ट गाली देके बात करने की। आपसे मैं पूछूं कि आपको पता ही नहीं आपकी जाति कौन है, क्या है आपकी जाति, क्या आपको यही नहीं पता आपकी जाति?
ये गाली तो नहीं हुई, ये गाली है,
बिल्कुल गाली। हमें पूछें कि आपकी जाति क्या है तो आप जाति बता दोगे मेरी क्या है। हम ये कहेंगे कि आपको आपकी जाति नहीं पता है, इसके मतलब आपको आपकी जाति ही नहीं पता है, इसके मतलब आप कौन सी गाली देना चाहते हैं इसका अंदाजा आप लगा सकते हो।
आप बोल लीजिए जी।
दोनों शब्दों में फर्क है। अगर हम आपसे कहें कि अमीश जी आपको आपकी जाति नहीं पता है या अमीश जी आपकी जाति क्या है तो आप बता देंगे। तो दोनों में शब्द, दोनों में फर्क है। और जो पार्लियामेंट के अंदर में बोला गया वो ये बोला गया कि कुछ को पता ही नहीं है कि उनकी जाति क्या है।
The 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 the
इसके मतलब आप क्या कहना चाहते हैं भैया? मंत्री जी आप तो मंत्री रहे हैं, ऐसी भाषा का दुरुपयोग, इसीलिए वो खड़े हुए वो इसी, हाँ कीजिए,
नहीं, पर अखिलेश जी ने जो बोला, मैं अखिलेश जी को कोट कर रहा हूं, मैं अखिलेश जी को कोट कर रहा हूं। अखिलेश जी ने पूछा कि सभापति महोदय, इनसे यह पूछना चाहता हूं कि आपने जाति कैसे पूछ ली, ये बताइए, आप जाति कैसे पूछ सकते हैं?
हाँ यस, उन्होंने इसीलिए उन्होंने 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 खड़े होके बोला, उन्होंने सुनिए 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 सुनिए,
नहीं नहीं, तो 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 फिर आप लोग फिर जब जाति का जनगणना करेंगे, देश की जनता की जाति पूछेंगे और
विरोधाभास।
नहीं नहीं, उन्होंने खड़ा होके इसलिए ऑब्जेक्शन किया क्योंकि आप गलत बोल रहे हो।
अपनी जाति में गुस्साएंगे जी।
आप कह रहे हो कि आपको पता ही नहीं आपकी जाति क्या है, इसलिए खड़े हुए वो।
नहीं, मैं तो अखिलेश जी का प्रश्न बता, मैं तो अखिलेश जी का बयान बता रहा हूं।
अरे इसलिए खड़े हुए, अरे जो सवाल था क्वेश्चन जवाब उसके हिसाब से गया। मैंने उन्होंने खड़े हुए बीच में बोले कि हम तो चाहते हैं जाति जनगणना कराना, आज भी कह रहे हैं
आप कह रहे हैं कि आप, आप कह रहे हैं जाति पूछना गाली है, फिर
जाति पूछना नहीं, ये पूछना कि आपको पता ही नहीं आपकी क्या जाति है, इसके मतलब आप किसको गाली देना चाहते हो?
मैं मैं अब अमीश जी कुछ कहूं।
परिवार के किसी सदस्य को गाली दे रहे हो ना आप इनडायरेक्टली।
और अबे और और, और, धर, और धर्मेंद्र यादव जी ने जो अबे तबे करा था वो गाली नहीं थी,
अच्छा फिर तो नहीं, मैं फिर कह रहा हूं अब ये गाली नहीं है, मैं फिर कहता हूं बेईमान गाली नहीं है।
ठीक है? आ, नहीं, गाली नहीं, बिल्कुल गाली नहीं है उससे।
गाली तो वो होती है जो रमेश बिधूड़ी ने खड़े आम सामने खड़े होकर दिए पार्लियामेंट के सदन पे खड़े होके,
Okay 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 okay, Gaurav Bhatia, okay, let Gaurav Bhatia come in. Maluk Nagar also wants to respond. Okay Gaurav Bhatia, आप लोग बदतमीजी करते हैं सदन में और उसी बदतमीजी का जवाब akhilesh yadav ने दिया, ये अनुराग भदौरिया कह रहे हैं।
देखिए सबसे पहले तो ये कहूंगा आज शिवपाल, हाँ शिव, हाँ ठीक है, शिवपाल यादव जी आज क्या कह रहे हैं?
हाँ, कि जनता ने बीजेपी को गच्चा दे दिया।
चचा को दे दिया गच्चा, धोखेबाज है ये घर का बच्चा।
उन, अरे उन्होंने बोला कि जनता ने बीजेपी को गच्चा
चचा को दे दिया गच्चा,
अनुराग अनुराग 46
दे दिया।
धोखेबाज है ये घर का बच्चा।
प्लीज।
हाँ, फिर से बोलूंगा क्योंकि ये बीच में बोल रहे थे। शिवपाल जी कह रहे हैं चच्चा को दे दिया गच्चा, धोखेबाज है ये घर का बच्चा। कभी पिताजी को धोखा दे देता है, गच्चा दे देता है, कभी शिवपाल जी को दे देता है।
ऐसा बोला क्या? ऐसा बोला क्या? अमीर जी करेक्ट कर दो, ऐसा बोला क्या?
लेकिन शब्दों की मर्यादा, शांत शांत
नहीं, ऐसा बोला क्या? जनता सुन रही है। ऐसा बोला क्या? प्रूफ करके दिखाइए, वीडियो दिखाइए।
शांत,
ऐसा बोला क्या? ऐसा बोला क्या उन्होंने?
अरे चुप, अरे शांत कराइए अमीर जी।
ऐसा बोला कि झूठ फैला रहे हो?
तोते को आप बुलाते हैं, पिंजरे का तोता तो ये है, हरे हरे तोते आते हैं आपके यहाँ।
नहीं, झूठ बोल रहे हो, यहाँ पे झूठ बोल रहे हो, खुद ही लाइन लगाए बैठे हो कि किसी दूसरे दल में जाने के लिए, लेकिन हमने तो तय कर लिया है इस बार किसी को लेंगे नहीं अपनी पार्टी में, अब लेंगे नहीं अपनी पार्टी में, जो लेके आएगा उसको भी पार्टी से निकाला जाएगा, याद रखिएगा।
ये देखा देखा, अरे थूकते हैं तुम्हारी टूटी साइकिल पे।
झूठ बोल रहे हो, अरे झूठ बोल रहे हो, अरे झूठ बोल रहे हो, खुद यहाँ भागे घूम रहे हो।
akhilesh yadav खुद एक दिन भाजपा में आ जाएंगे, देखना, थूकते हैं ऐसी टूटी साइकिल पे।
अरे मुझे लगता है आप खुद ही लाइन लगाए पड़े हो कि मुझे ले लो, मुझे ले लो, मुझे ले लो, हम लेंगे नहीं, ये गलत फहमी मत रहो।
अच्छा सुनो, इसको चुप कराइए। अरे तुम रात में आते हो, हम लोग दरवाजा नहीं खोलते, कहते पार्टी ज्वाइन करा दो।
आपको लग रहा है बीजेपी जा रही है इसलिए आओ समाजवादी में आ जाएं, अब समाजवादी लेंगे नहीं और किसी के माध्यम से आओगे वो भी निकलेगा, और आपको तो लेना ही नहीं है प्रभु, इसलिए कम से कम सत्य बोलिए, झूठ बोल रहे हो कि चाचा ने क्या बोला?
तुम तो न्यूज 18 के स्टूडियो में स्वयं कह रहे थे कि akhilesh yadav के साथ अब दम घुटता है। तुमने बोला था कि नहीं बोला था? और चुनाव हार गए।
अरे चाचा ने बोला कि जो साथ में डिप्टी सीएम है वो भी गच्चा देंगे, और जनता ने आपको गच्चा दिया है।
अमीर जी शांत कराइए इनको, शांत शांत कराइए, शांत करा लीजिए अमीर जी प्लीज,
अच्छा ठीक है, ठीक है, anurag, anurag you made point. Gaurav Bhatia आपके 30 सेकंड, आप बोल, आप, आप बोलिए, बोलिए, बोलिए गौरव, आप बोलिए।
चिल्लाने दीजिए। अगर आप यही चर्चा चाहते हैं तो बोलने दीजिए। देखिए, आपने देखा होगा ये हरे कुर्ते वाला यही तोता है पिंजरे का, और ये भाजपा के ऑफिस के बाहर आता है, कहता है akhilesh yadav के साथ मेरा दम घुटता है, मुझे पार्टी ज्वाइन करा दो।
लो, अच्छा अच्छा अच्छा
लेकिन कोई लेना नहीं चाहता है इसको, क्योंकि दो दो बार तो चुनाव हारा है ये, इसकी कोई हैसियत नहीं है।
अच्छा, हमने बोल दिया तो अब रिएक्शन में बोल रहे हो, कोई बात नहीं, जनता जान गई है, जनता जान गई है।
नहीं, अब शांत हो जाओ, अब बीच में क्यों बोल रहे हो? अब बड़ा दर्द हो रहा है, अब जब वापस पलट के जवाब दिया तो बड़ा दर्द हो रहा है, है?
अरे बीच में नहीं बोल रहा हूं, जनता जान गई है कि भैया रिएक्शन में बोला जा रहा है, कोई बात नहीं।
नहीं, रिएक्शन तो छोड़ो, ये तो एक्शन है तुम्हारे खिलाफ टूटी साइकिल के।
हाँ, जब नहीं चाचा क्या बोल रहे हैं, इनके कान में बोल गए थे क्या?
अमीर जी मैं बताऊं, इन लोगों की कोई राजनीतिक हैसियत नहीं है।
आपके कान में बोले थे? जब वीडियो नहीं है तो कान में बोल गए होंगे कि चाचा ने क्या बोला।
ये यादव परिवार के यहाँ
पर चचा, चचा गच्चा तो बात हुई है सदन में।
नहीं, चाचा ने कहा, चाचा ने कहा डिप्टी सीएम
पोछा लगाते हैं और उसी
ठीक
गच्चा
पोछे
है, हाँ, वो, वो
देंगे।
से बाद में अपना चेहरा साफ करते हैं और डांट पड़ती है कि तुमने हमारे फर्श पे जो पोछा लगता है उससे अपना चेहरा कैसे साफ किया।
अलग है बात। ये, ये नहीं, ये नहीं, ये, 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 किसमें?
ये इनकी हैसियत है।
ये, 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 गौरव,
अब क्या बोल रहे मैं सुन नहीं पाया, दोबारा रिपीट कर
तो क्यों
गौरव, गौरव,
दो।
व्यक्तिगत नहीं हो? फिर व्यक्तिगत मत हो, फिर व्यक्तिगत मत हो।
अरे व्यक्तिगत कौन हो? अरे व्यक्तिगत
अभी
नहीं, पर कोई
क्या,
हुए थे ना,
पोचा, ये, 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 ये नहीं, ये, ये नहीं, ये नहीं, अरे,
अरे कौन पोछा लग, नहीं नहीं देखिए मैं
आ इसीलिए दिया। अच्छा, चेहरे पे, चेहरे पे गंदगी लगी हुई है
नहीं, नहीं, गौरव, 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 हम, हम
देखिए नहीं नहीं
यादव
मुद्दे पे बात करें, ये सब
देखिए चेहरे पे
परिवार के।
नहीं, ये
हाँ
कौन पोछा लगाता है और कौन पैर पकड़े के वहां बैठा रहा है कि हमको डबल एजी बना दो, कौन पैरों में akhilesh yadav जी के लेटा हुआ था हमें ना सिखाओ।
नहीं तो ये जो इससे पहले हुआ था वो क्या था अमीर जी? नहीं, मैं जानता हूं कैसे लात मार के कमरे से बाहर भेजा जाता था तुम्हें।
हमने पैरों में लेटे हुए देखा है कि डबल एजी बना दो, उन्होंने
अच्छा,
कभी आए नहीं
डबल एजी बना के
मुझे लगता है ये पर्सनल
हो अंदर, जब
दिल्ली
हो रही है डिबेट।
हम
पहुंचा दिया, दिल्ली
नहीं,
होते थे वहां कभी अंदर नहीं आते थे, जमीन पे बैठाया जाता था।
क्या पहुंचा दिया कि बड़ा लग रहा है कि बहुत बड़े शेर हो गए। अब आपको लग रहा है कि दोबारा से सरकार बीजेपी की जाने वाली है तो सोच रहे दोबारा चलो
सुने अमीर जी, इनको अगर आप शांत नहीं कराएंगे तो मुझे इन्हें बोलना पड़ेगा।
अच्छा, मेरा, मेरा पर्सनल, पर्सनल नहीं, पर्सनल नहीं, पर्सनल नहीं।
साइकिल की सवारी करें।
सुनिए,
देखिए प्लीज, पैरों में कोई लेटा पड़ा है, कोई पोछा लगा रहा है, ये विषय नहीं है।
अब भाषा की मर्यादा ऐसी होगी तो क्या बोलेगी?
मेरे, मे, मेरा निवेदन है, आप दोनों अपनी पार्टी के सम्मानित नेता हैं, मेरी, मेरे लिए भी दोनों आप बहुत बहुत सम्मानित हैं, मेरा निवेदन है। गौरव जी, आप तो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट भी हैं, मेरा निवेदन को स्वीकार करें। और मैं मुद्दे पर आता हूं। मलूक नागर है, मलूक नागर,
मैं अभी जी अपनी बात पूरी करना चाहूंगा।
बिल्कुल आप अब अभी अब मैं एनडीए के पास ही जा रहा हूं। मलूक नागर आप ही के सहयोगी हैं, काफी देर से वेट कर रहे हैं। आ, मलूक नागर,
नहीं, पहले मैं अपनी बात तो पूरी कर लूं फिर आप जाइएगा।
बिल्कुल आप आप आगे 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 कर ले।
ये गलत बात है अमीर जी, ये गलत है।
अच्छा आप बोल लीजिए तीस सेकंड।
चलिए जैसा आप तय करें।
अच्छा बोलिए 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 Gaurav, make your point, thirty seconds make your point.
मैं धन्यवाद धन्यवाद, thank you.
Ji ji
देखिए, हाँ अमीर जी, मैं एक बात जरूर कहना चाहता हूं आपसे।
गौरव जी को बुलवा दो, अमित गौरव जी को बुलवा दो।
पहली बात पहली बात व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं, व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं होनी चाहिए।
जी जी मलूक मलूक जी
दूसरी बात, बीच में नहीं बोलना चाहिए। जो कमजोर खिलाड़ी होता है वो ये करता है। आज का मुद्दा जो है, आप कह रहे हैं ना पिछड़े समाज का भला है, मेरा सवाल है, सवाल का उत्तर मिल जाएगा, मैं सल्यूट करूंगा अनुराग भदौरिया को।
चलिए पूछिए,
पहला, यादव परिवार के बाहर का पिछड़े समाज का कोई अध्यक्ष सपा में क्यों नहीं बना जब से पार्टी बनी है? दूसरा, सैफई महोत्सव जब तक सरकार में थे तो सैफई महोत्सव जनता के रुपए से कराते थे, 2017 के बाद क्यों नहीं कराया?
जवाब
क्या हम देखते नहीं हैं? ये सरकारी तंत्र का दुरुपयोग, जनता का रुपया जो है लुटाना।
ठीक है Gaurav, Gaurav Gaurav you made your point,
अब
जवाब दे दें।
Gaurav you made your point.
जब सरकार चली गई सैफई महोत्सव बंद हो गया।
The okay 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 twenty second Anurag
देखिए
ये
Bhadauria, then Malook Nagar.
Samajwadi पार्टी,
लोग पिछड़ों का भला करेंगे
Okay then Malook Nagar and Reena Gupta.
सुनिए सुनिए, समाजवा, Samajwadi party में वही यहाँ पे विरोधी दल नेता, अध्यक्ष या राष्ट्र अध्यक्ष बनता है जिसको जन, जिसको कार्यकर्ता और जनता चुनती है। आज देखिए कौन है, नहीं नहीं कौन है विधानसभा के अंदर में लीडर अपोजिशन?
नहीं। माता प्रसाद पांडे पिछड़े समाज से हैं,
पांडे जी,
Gaurav Gaurav
माता प्रसाद पांडे जी
माता प्रसाद पांडे जी
Gaurav अब आप अब, अब
पिछड़े समाज से हैं।
है कि नहीं? माता प्रसाद पांडे जी है कि नहीं?
गौरव गौरव अब आप बीच में बोल रहे हैं।
मैं जवाब दे रहा हूं, सुन तो लो। माता प्रसाद पांडे जी हमारे विरोधी दल नेता है कि नहीं है?
हाँ,
है कि नहीं बताइए आप? वो, वो, वो चुने गए कि नहीं? कि, क्योंकि सदस्यों ने उनको चुना तो वो है।
<laughs> पिछड़े समाज से है वो। इनका देखिए, इनकी मनोस्थिति देखिए क्या हाल है।
अब समाजवादी पार्टी तो संगठन की पार्टी है, गांव-गांव में संगठन है, आप जानते हो अच्छी तरह से।
ठीक है, you made your point, you made okay. Malook Nagar, Malook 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 Nagar. लेकिन एक बड़ी खबर आ रही है, मैं उस बड़ी खबर की तरफ भी जाऊंगा। akhilesh yadav का एक बड़ा स्टेटमेंट आया है अब से कुछ देर पहले, अगर इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी, और वो कह रहे हैं कि जरूर बनेगी, बहुत बड़ा बयान akhilesh yadav का। सपा सुप्रीमो ने बहुत बड़ी स्टेटमेंट दे दी है कि अगर हम सत्ता में आए, अगर हम सरकार में आए तो ईडी सीबीआई को, ईडी और सीबीआई को बंद कर देंगे। यह क्लियर कट कहा गया है। ईडी और सीबीआई के बारे में एग्जैक्टली क्या कहा है बिना नाम लिए सुन लेते हैं akhilesh yadav ने।
कि कई ऐसी संस्थाएं हैं दिल्ली के पास जो पॉलिटिकल लोगों को समय समय पर परेशान करती हैं। वो संस्थाएं उन्हें न्याय नहीं देने देती हैं। कई ऐसी संस्थाएं हैं जो जानबूझ करके पॉलिटिकल लोगों को बदनाम करने के लिए, उनको अपमानित करने के लिए, झूठे मुकदमे लगाने के लिए हैं। अगर जब कभी भी संस्था हम लोग सत्ता में आएंगे, ऐसी संस्थाओं को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर देंगे।
तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली इंडिया अलायंस कह रहा है कि सीबीआई और ईडी को बंद कर दिया जाएगा। इंडिया अलायंस का यह कहना है। मलूक नागर, यह सब कैसे होगा? बात तो संविधान की थी और संविधान ने ईडी सीबीआई बना रखी है।
देखिए अमीश जी, इतना जोरदार विषय था और उसको पर्सनल लेवल पे ले गए हमारे भदौरिया साहब। अरे देश में आजादी के तुरंत बाद विमुख जाति बावन में रिलीज करी, पहले उनको ट्राइबल घोषित करा, उड़सठ अड़सठ में सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन जारी करा। मैंने ये मुद्दा पार्लियामेंट में उठाया है। उनको सुविधाएं पिछले साठ सालों में नहीं मिली, अब मिलनी शुरू हुई है। और इस देश के प्रधान माननीय प्रधानमंत्री संसद में आके कहते हैं मैंने इतने पिछड़े मिनिस्टर बनाए, मैंने इतने दलित मिनिस्टर बनाए, और उसकी कॉपी करके मजबूरी में आज कांग्रेस के नेता बोलते हैं, पिछड़ों की बात करते हैं, दलितों की बात करते हैं। और 2004 से 2014 तक महिला आरक्षण बिल पेंडिंग पड़ा रहा, क्योंकि उसमें समाजवादी पार्टी के नेता ने आरएलडी और आरजेडी और बीएसपी तमाम लोगों ने कहा पिछड़ों और दलितों का रिजर्वेशन होना चाहिए। सरकार तो कांग्रेस ने पूरी चलाई 10 साल 2004 से 2014 तक, पर वो महिला आरक्षण बिल पास नहीं करा। एक तरफ rahul gandhi जी कहते हैं कि मैं जब अपने पिताजी के पास, अपनी दादी के पास, अपने परनाना के पास प्रधानमंत्री कार्यालय जाता था तो वहां दलितों के और पिछड़ों के हकों की रक्षा या जितना काम होना चाहिए था नहीं हुआ। तो क्या पूरा देश ये माने साठ साल में पिछड़ों के साथ और दलितों के साथ नाइंसाफी हुई, या आज ये माने कि बाबा अंबेडकर साहब की जो विचारधारा थी, चौधरी चरण सिंह जी की जो विचारधारा थी विचारधारा थी, आज उस पे काम हो रहा है, खुल के चर्चा हो रही है, पक्ष भी विपक्ष भी सब लगे पड़े हैं। एक चीज मैं कह रहा हूं, जो आज तिहत्तर परसेंट की बात की कांग्रेस के rahul gandhi जी ने, वो तिहत्तर परसेंट नहीं है, अस्सी परसेंट के करीब है amish devgan जी।
जी।
और इस देश में अब ऐसा कुछ हो नहीं सकता जो इनके हक अब कोई भी रख ले। माननीय प्रधानमंत्री जी ने तो सदन में खड़े होकर किया, मैं डीओपीटी लॉजिस्टिक्स में मेंबर था, उसमें आंकड़े आते थे। साठ साल में कांग्रेस का अगर इतिहास देखें तो कहीं पच्चीस परसेंट, पंद्रह परसेंट सीटें भरी होती थी, अभी भी साठ, सत्तर, अस्सी परसेंट तक पहुंची हैं, अभी भी बहुत सीटें खाली हैं। अब इनको हक तो देना ही पड़ेगा। क्रेडिट कोई ले, काम कोई करे। साठ साल पहले शोषण किसी ने नहीं, किसी ने करा, वोट किसी ने ली, काम उनका करा नहीं, राज दूसरों ने करे, आज उनके हक मिलने की बात आई है। देवगन साहब, तो टॉपिक वही रहना चाहिए जो देश की पार्लियामेंट में टकर रहा, जो दो हज़ार चौबीस के चुनाव में रहा और जो आज है। और इस देश के पिछड़े और इस देश के दलित बाबा अंबेडकर साहब, देवगन जी खत्म कर रहा हूं, देवगन जी खत्म कर रहा हूं, देवगन जी खत्म कर रहा हूं।
नहीं, बिल्कुल टॉपिक वही है, लेकिन ये बड़ी खबर जी। बिल, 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 बिल्कुल बिल्कुल।
जो बाबा अंबेडकर साहब
जी जी नागर साहब।
नहीं कर रहे।
की सोच थी, चौधरी चरण सिंह जी की सोच थी, माननीय प्रधानमंत्री उसे लेके चल रहे हैं, सदन में खड़े होकर कह रहे हैं, फिर दिक्कत क्या हो रही है? फिर ये क्रेडिट लेने की बाढ़ क्यों आई है? फिर 60 साल पीछे शोषण क्यों कांग्रेस के द्वारा होता रहा है? पर कम से कम एक अच्छी बात है कि करीब 80% लोगों को, पिछड़े और दलितों को बाबा अंबेडकर साहब की सोच, चौधरी चरण सिंह जी की सोच और कई लोगों की सोच के अनुसार अब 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 उनको अब उनको हक मिलने वाला है।
जी। जी रीना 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 गुप्ता, आम आदमी पार्टी की रीना गुप्ता वेट कर, इंतजार कर रही है। एक एक second Anurag Anurag one second. Okay Malook Nagar, आप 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 आपको मैंने मौका दिया। रीना गुप्ता, प्रश्न यह है कि akhilesh yadav कह रहे हैं कि ऐसी संस्थाएं ईडी सीबीआई पर उनका इशारा है कि हम इंडिया अलायंस की सरकार आई तो बंद कर देंगे, लेकिन संविधान की बात है तो संविधान सम्मति तो ये संस्थाएं हैं। आज आपके नेता अंदर है तो आपको बुरी लग रही है।
अमीश जी, इन इन संस्थाओं का जितना मिसयूज भारतीय जनता पार्टी ने किया है, इस देश के इतिहास में कभी नहीं हुआ है। आप देखिए, जो केस, जिस केस में अरविंद केजरीवाल जी को बंद किया है, उसमें देखिए सुप्रीम कोर्ट के कितने स्ट्रांग ऑब्जर्वेशंस हैं। सुप्रीम कोर्ट ने खुद बोला है कि ईडी दुर्भावनापूर्ण तरीके से काम कर रही है, ED is behaving in a biased manner, ये बोला है।
जी जी।
कोई मनी ट्रेल नहीं है, कुछ भी नहीं दिखा पाए, लेकिन फिर भी एक सीबीआई का केस लगा के मनगढ़ंत तरीके से दोबारा अरविंद केजरीवाल जी को अंदर बंद कर दिया।
सब झूठ बोल रही
पहली बात। दूसरी बात, भारतीय जनता पार्टी दलितों, आदिवासियों और पिछड़ों के खिलाफ है, ये तो पूरा देश जानता है। मैं आपको दो उदाहरण दूंगी। जब नई पार्लियामेंट का इनॉग्रेशन हुआ तो इन्होंने मुर्मू जी को नहीं बुलाया वहां पे, सिर्फ इस वजह से कि वो आदिवासी समाज से हैं। जब राम मंदिर का शिलान्यास हुआ तब इन्होंने रामनाथ कोविंद जी को नहीं बुलाया क्योंकि वो पिछड़े वर्ग से आते हैं। अब देखिए, जब इतने बड़े बड़े पदों पे आसीन लोगों के खिलाफ इनकी ऐसी मंशा रहती है, और मध्य प्रदेश में तो इनके नेता ने एक आदिवासी बच्चे के सर पे पेशाब करी थी। ये लोग संविधान में विश्वास नहीं रखते, ये मनुस्मृति में विश्वास रखते हैं और ये पिछड़ों के खिलाफ, आदिवासियों के खिलाफ हमेशा से थे और हमेशा रहेंगे।
चलिए उत्तर दे दूं मैं।
इसीलिए ये लोग बोल रहे थे 400 पार 400 पार, क्योंकि ये संविधान को बदलना चाहते थे, ये आरक्षण को खत्म करना चाहते थे।
लेकिन रीना रीना जी, जितनी चिंता आप लोगों का अरविंद केजरीवाल के, नहीं नहीं मैं मैं एक एक एक, एक सवाल गौरव होल्ड ऑन, जितनी चिंता आपको अरविंद केजरीवाल जी जेल में आपके नेता हैं निश्चित तौर पर होगी, जितनी चिंता उसकी है उतना तीन बच्चों की, की भी जान चली गई है दिल्ली के अंदर, उतनी चिंता उनकी नहीं है। और जब उनकी चिंता की बात थी तो अब आप अरविंद जी की शुगर की चिंता कर रहे थे पार्लियामेंट के अंदर, ये सदन में खुद देखा। क्या आपको लगता नहीं है कि पॉलिटिकली आपकी भी आंसरेबिलिटी है?
और आप खुद ही, आपकी सरकार एमसीडी में है, आपकी सरकार दिल्ली में है और आप खुद ही विरोध कर रहे हैं, किसके खिलाफ विरोध है वो?
अमीश जी, हमें पूरी चिंता है, बहुत दुखद हादसा हुआ है, उन बच्चों के परिवार के साथ हम खड़े हुए हैं, लेकिन दिल्ली में जो इस समय मिस गवर्नेंस हो रही है वो भारतीय जनता पार्टी के इशारों पे एलजी महोदय द्वारा कराई जा रही है। आप मुझे बताइए एक और स्टेट ऐसा जहां पे कि चीफ सेक्रेटरी को दो बार एक्सटेंशन दिया जा रहा है, रिटायरमेंट के बाद भी चीफ सेक्रेटरी को रिवॉर्ड दिया जा रहा है।
मैडम भारतीय जनता में एक सेकेंड मैडम, उन उन माँ बाप का क्या दोष है जिनके तीन बच्चे चले गए? उन माँ
चलिए मैं उत्तर
देखो
बाप का क्या दोष है
दे सकता हूं, मैं
अमीश भाई,
जिनके तीन बच्चे चले गए?
सक्षम हूं। अमित जी उत्तर देने दीजिए,
माँ नहीं नहीं, आप कह रहे हैं बीजेपी का
अमीश भाई
मैंने टोका नहीं ना।
मिस गवर्नेंस है, बीजेपी कह रही है कि आम आदमी पार्टी की सरकार है, मिस गवर्नेंस उनका है, आप उन पे निशाना साध रहे हैं, वो आप पे निशाना साध रहे हैं।
आप बार बार मुझे टोक रहे हैं।
वो माँ बाप क्या करें जिनको अभी जिनको अभी जिसे कहते हैं मौन के अंदर गए हुए तेरह दिन नहीं हुए हैं। मतलब कमाल की इतनी शर्मनाक राजनीति हो रही है दिल्ली के अंदर।
अमीश जी, ये
मतलब बीजेपी कांग्रेस बीजेपी और कांग्रेस आप पे आरोप लगा रही है, आप बीजेपी पे आरोप लगा रही है। क्या मतलब आपको लग नहीं रहा कि मतलब आप किसी को नहीं लग रहा?
अमीश जी आप आप
ये मेरा सवाल पूरे शासन से है, दिल्ली में बैठी हुई सरकार से भी और केंद्र में बैठी हुई सरकार से भी। तीन बच्चों की मौत हो गई है और उन तीन बच्चों की मौत के ऊपर तहखाने में बच्चे पढ़ रहे हैं, लेकिन किसी को किसी को उसका दर्द ही नहीं है।
आप मुझे बोलने का मौका नहीं दे रहे हैं अमीश जी।
एलजी काम करे, आप काम करें, जिसने काम करना काम करे, लेकिन उन मां बाप के बारे में तो सोचे जिनके बच्चों की जान चली गई है।
अमीश जी आप मुझे बोलने का मौका नहीं दे रहे हैं। आप
ना एलजी साहब सुन के राजी है, ना आप सुन के राजी है। वो मां बाप बेचारे रो रहे हैं अपने घरों के अंदर। अरे लोग अपने मेहने हक और हकूक की कमाई डालकर अपने बच्चों को पढ़ने के लिए भेजते हैं, कोई मरने के लिए नहीं भेजता। मतलब रूह कांप जानी चाहिए जो हुआ है। और उसके बाद कुछ बोलने, उसके बाद भी बोला जा रहा है देखिए एलजी साहब की गलती है, फलाने की गलती है, ढिमकाने की गलती है। मैं जब ये बोल रहा हूं मतलब मैं पूरी तरह से दर्द में हूं जब मैं ये बात बोल रहा हूं। गौरव भाटिया, आप बोलेंगे इनकी गलती है, एलजी साहब को होम मिनिस्ट्री भी तो कुछ कह सकती है कि भाई क्यों नहीं हुआ ये सब कुछ।
अरे आप बोलने ही नहीं दे रहे हैं,
मैं आपको पूरा बोलने दे रहा हूं मैडम, यहां बोलने का मुकाबला हो रहा है।
बोलने ही नहीं दे रहे हैं आप।
गौरव भाटिया, गौरव भाटिया, ओके गौरव भाटिया,
बुलाया क्यों है आपने? आप बोलने तो दीजिए मुझे। अब आप फिर गौरव भाटिया पे चले गए।
देखिए ऐसा है,
आपने दो बारी बोला, गौरव भाटिया को जवाब लेना
अरे
ये जो
जरूरी है।
मुझसे सवाल किया है तो मुझे बोलने तो दीजिए, आप मुझे बोलने तो दीजिए
गौरव जी मैं आपको मौका दूंगा आगे। गौरव जी,
ये अराजक,
जब मुझसे सवाल किया है तो।
गौरव भाटिया मेक your point.
देखिए इसको अराजक अपराध पार्टी बुलाते थे और ये इतनी बेशरम है। शैली ओबरॉय जो मेयर हैं आपसे, वो कह रही थी कुछ सप्ताह पहले एंजॉय मॉनसून, ऐसा सावन आया कि हमारे जो बच्चे हैं वो तीन जान गंवा बैठे, और ये बेईमान पार्टी, बदतमीज पार्टी कहती है हमारी जिम्मेदारी नहीं है। आपको मालूम है 18 महीने से एमसीडी का चुनाव जीतने के बाद प्रशासन इनके हाथ में है, नो ऑब्जेक्शन दिया जाता है। वो अभी इन्होंने एक महीने पहले दिया है कुछ कोचिंग इंस्टीट्यूट्स को, बेसमेंट में कोचिंग इंस्टीट्यूट खुल रहे हैं और किसका काम है ये सुनिश्चित करना।
झूठ बोल रहे हैं आप, झूठ बोल रहे हैं। 2021 का नो ऑब्जेक्शन है, झूठ मत बोलिए, झूठ मत बोलिए।
शांत, बीच में मत, शांत कराइए प्लीज। देखिए अमीर जी, ये सब अच्छा नहीं लगता है, ये अच्छा नहीं लगता है, ये बदतमीज प्रवक्ता है, बहुत ही घटिया प्रवक्ता है, ये बीच में बोलती है, चुप कराइए इनको पहले, शांत कराइए इनको, तब मैं अपनी बात रखूंगा।
2021 का आपका, आपका नो ऑब्जेक्शन दिया हुआ है। 15 साल तक एमसीडी में भ्रष्टाचार भारतीय जनता पार्टी ने किया है, महाभ्रष्ट पार्टी है, इसीलिए सरकार, इसलिए दिल्ली के लोगों ने
मैं यहाँ चिल्लाने नहीं आया हूं।
लेकिन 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 आपकी काउंसलर आपकी काउंसलर वहां मैडम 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 कुछ कुछ स्टडी और कुछ ग्राउंड रिपोर्टिंग हमारे रिपोर्टर्स ने भी करी है।
बाहर निकाल के फेंक दिया आपको। आप शांत होके बैठिए।
आपकी वहां पर जो काउंसलर है वो तो खुद ही रूल फ्लाउट कर रही है। वहां पे बच्चे कह रहे हैं कि ये ये सारा जो हिस्सा है ये एमएलए और काउंसलर को जाता है। क्या आप जवाब देंगी इस बात का आप? इसमें भी एलजी का दोष है क्या? मैडम आप लोग सरकार में है। रीना रीना गुप्ता,
देखिए, पिछ पहली बात तो ये 2021 में इस बेसमेंट को जो अप्रूवल मिली थी वो सिर्फ स्टोरेज की अप्रूवल मिली थी। 2021 में अप्रूवल दी गई थी भारतीय जनता पार्टी के द्वारा।
मैं तो चेक करने का काम किसका है?
ये ओवरनाइट बेसमेंट नहीं बने हैं, सब जगह।
अरविंद केजरीवाल आएंगे खांसी करते हुए।
बड़ी खबर आ रही है, प्रियंका गांधी वाड्रा ने बड़ा अटैक किया है कि आज सदन में 80 परसेंट संसद सदस्यों को गाली दी गई है। यह कहा है प्रियंका गांधी वाड्रा ने, जातिगत जनगणना देश की मांग है, यह कहा है। यानी 80 परसेंट लोग चाहते हैं जातिगत जनगणना, यह कहा है। सीधे तौर पर संसद में आज जाति पूछी गई है। ये आ, आ, कांग्रेस ने इसको बड़ा विषय बना लिया है। मैं सीधा अस्सी परसेंट देश के, माफ करिए, देश के अस्सी परसेंट लोगों को गाली दी गई है, बड़ा विषय बना लिया है कांग्रेस पार्टी ने। तो कांग्रेस इसको बड़ा विषय बना रही है। गौरव भाटिया, ये शार्प रिएक्शन, लगता है गौरव तक आवाज नहीं जा पा रही। मैं रुख करता हूं अनुराग भदौरिया का। अनुराग भदौरिया, विपक्ष इसे बड़ा विषय बना रहा है,
देख बिल्कुल, ये तो सत्ता पक्ष की आदत हो चुकी है समाज के अंदर में कैसे डिवाइड एंड रूल करें। जैसे हमने आपको पहले ही बताया था, जब ये कावड़ यात्रा निकलनी थी तब भी इन्होंने कहा था कि नेम प्लेट सामने लिख के चलो। अब पार्लियामेंट के अंदर में कह रहे हैं कि भाई पार्लियामेंट के अंदर, सदन के अंदर तो कम से कम सदन की गरिमा को आप रखो ना, उसके अंदर कह रहे हो कुछ लोगों को पता ही नहीं है कि उनकी जाति क्या है। भाई ये तो सरासर गाली है भाई।
ठीक है, ओ जी मैं जवाब लेता हूं। गौरव भाटिया, सदन के अंदर सदन के अंदर जो जाति पूछी गई उसको लेकर कांग्रेस इसको बड़ा विषय बना रही है। वो कह रही है देश के 80 परसेंट लोगों को गाली दे रही है बीजेपी।
नहीं अमीर जी, मुझे ये बताइए, प्रियंका वाड्रा गांधी ने जब प्रधानमंत्री जी को कहा था कि नीच राजनीति करते हैं और प्रधानमंत्री जी ने कहा था प्रियंका वाड्रा मेरी बेटी की तरह है, वो क्या था? ओबीसी समाज से आते हैं नरेंद्र मोदी जी, हर रोज जो उनको सांप बिच्छू तेली बुलाया जाता है, चौकीदार चोर है, मौत का सौदागर, खून की दलाली, वो क्या है?
akhilesh yadav समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी तो
उस पर प्रियंका वाड्रा जवाब देंगी या बालक बुद्धि rahul gandhi जवाब देंगे? तीसरी बात, ये लोग सम्मान करेंगे पिछड़े समाज का।
नहीं तो बस एक ही लाइन बोल दी।
सीताराम केसरी जी के साथ क्या किया था जरा बताइए।
समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी तो ओबीसी से आते हैं। अरे समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी तो ओबीसी से आते हैं, तो
उन बीच में ना बोले, चुप कराइए बंदर को, बंदर को चुप
नहीं,
उनके बारे में
कराइए,
ये ये नहीं, बंद, बंद,
उनके
चुप
बंदर,
नहीं नहीं
कराइए,
बंदर, बंदर नहीं।
नहीं नहीं नहीं, अरे फिर देखो सुनो मेरी बात सुनो, मेरी जो जैसा होता है वैसा समझता है, हाँ, हमें कोई दिक्कत नहीं है।
चुप कराइए, बदतमीजी कर रहे हैं, बदतमीजी ना करें, बीच में बोलने की आदत इनकी खत्म कराइए, हाँ बंद कराइए इनको, ये तरीका नहीं होता स्टूडियो आके बीच में बोलेंगे।
अरे अरे मैं जो कह रहा हूं सुनो ना, अरे मैं कह रहा हूं समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी ओबीसी से आते हैं, तो आप उनको उनके बारे में उल्टा सीधा बोलते हो, इसके मतलब आप ओबीसी समाज को गाली देते हो।
अरे चलो पिंजरे के तोते उड़ जाओगे जनरेटर कहीं के, शांत।
ओके, री, रीना, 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 रीना गुप्ता,
पढ़ने
कैसी
रीना
पढ़ने लिखने का काम
भाषा बोल
गुप्ता कुछ कहना चाह रही है।
तुम्हारा है नहीं,
रहे हैं अमीश जी?
रीना गुप्ता, रीना गुप्ता कुछ कह रही है।
अमीश जी, ये भारतीय भारतीय जनता पार्टी के जितने भी प्रवक्ता हैं सब गाली गलौज गाली गलौज करते रहते हैं।
बीच में सबके बोलेंगे, यहाँ पे इनकी बकवास सुनेंगे, बीच में क्यों बोलते हैं सबके? फिर चालू हो गए।
उसके अलावा कुछ इनके पास कोई भी कभी भी प्रोडक्टिव कहने के लिए होता नहीं है।
अरे एंजॉय मानसून मैडम, वो सारे परिवार आपको देख रहे हैं, जिन छात्रों के भविष्य
ये जो जो बोल रहे थे पार्लियामेंट में anurag thakur,
आप बीच
के साथ
इन्होंने
में कौन बोल रहा है?
निकम्मी और कट्टर
कुछ सालों पहले इन्होंने ही बोला था गोली
आप बीच
बेईमान आपकी सरकार
मारो सालों को।
में कौन बोल रहा है?
अनुराग शाह,
खेल रही है।
ये ऐसे लोग हैं,
गौरव, गौरव, बीस सेकेंड रीना गुप्ता के लिए।
एंजॉय मानसून क्या होता है, जवाब देंगी?
एकदम गिरे हुए लोग हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता, और एकदम इनका जो मानसिकता है गरीबों के खिलाफ मानसिकता है इनकी।
अगर हिम्मत है तो जवाब दीजिए। एंजॉय मानसून, एंजॉय मानसून पे नहीं बोल पाएँगी। भ्रष्टाचारी मुख्यमंत्री जेल से सरकार चलाएँगे और बच्चों का
इनकी पूरा ये चाहते थे कि ये उसको
लेकिन, लेकिन, लेकिन
भविष्य जो है
बदले ये।
रीना, रीना, रीना गुप्ता, रीना गुप्ता, रीना गुप्ता, पॉइंट ये है कि देखिए, आप कह रहे हैं बीजेपी की मानसिकता गरीबों के खिलाफ है।
अंध
मेरा प्रश्न ये है कि आप, आपको सरकार की जिम्मेदारी एमसीडी भी मिली है और दिल्ली में भी मिली है, और बम्पर वोट के साथ तो दिल्ली में आप जीत के आए, अब दोबारा चुनाव होने वाले हैं, लेकिन आप अपनी जिम्मेदारी एलजी पर डाल के बच रहे हैं, यानी आपकी काउंसलर, आपका विधायक, लेकिन जिम्मेदारी आपकी नहीं है, और उन पर आरोप भी लगाए जा रहे हैं और कई सारे खुलासे हो रहे हैं। मुझे आपको बताने की आवश्यकता नहीं है रीना जी, मुझे पता है आपका दिल भी फट रहा होगा जो हुआ है ओल्ड राजेंद्र नगर में, लेकिन आपकी मजबूरी है पॉलिटिकल पार्टी।
मेरा दिल फट रहा है बिल्कुल अमीश भाई, मैं भी एक माँ हूँ, लेकिन हमें समझना होगा कि दिल्ली में एलजी महोदय किसी अधिकारी को काम नहीं करने देते। हम तो कह रहे हैं कि जिन्होंने नालों की सफाई नहीं करी, जो भ्रष्ट अधिकारी हैं, सस्पेंड करो।
पर पर काउंसलर को उन्होंने बोला था रूल फ्लाउट करने के लिए, एमएलए को एलजी ने बोला, मैं मानता हूं अफसरों को, अफसरों को बोला एलजी, लेफ्टिनेंट गवर्नर ने, लेकिन, लेकिन काउंसलर और एमएलए को भी बोला, दुर्गेश पाठक को बोला वो रिएक्ट ना करे, काउंसलर को
क्यों नहीं सस्पेंड कर रहे? सस्पेंड क्यों नहीं कर रहे? सस्पेंड करो एक एक को, एक एक को सस्पेंड करो।
नहीं, मैं एक बात कहूँ अमित जी,
बोला वो रिएक्ट ना करे, और काउंसलर रूल फ्लाउट करे, ये भी एलजी ने बोला था क्या? मैडम हर चीज का जवाब आरोप नहीं होता, मेरा निवेदन है, हर चीज का जवाब आरोप नहीं होता।
नहीं रुकिए, मैं एक एक तथ्य रख देता हूं।
देखिए ये बड़ा सेंसिटिव इशू है, इसको लेकर सरकारें सावधान रहे, नहीं तो ये देश का जो युवा है ना, ये बहुत कुछ करना जानता है।
आर पार में अब वक्त है सत्य और तथ्य का। आज मैं आपको आरक्षण से जुड़ी एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट सुनाना चाहता हूं। यह कहानी आज से करीब 44 साल पुरानी है और तभी लिखी गई थी, लेकिन इसका सीधा रेलेवेंस आज मौजूदा Politics से है। क्या आप जानते हैं कि देश में पहली बार कब एससी, एसटी और ओबीसी के आरक्षण का फॉर्मूला तैयार हुआ था? कौन इसके खिलाफ था, यानी विरोध में था, और किसने इसे लागू किया था? आज मैं आपको ये सारी बातें विस्तार से बताऊंगा, क्योंकि आजकल कुछ विपक्षी नेताओं में खुद को सबसे बड़ा आरक्षण प्रेमी और एससी, एसटी, ओबीसी का हिमायती दिखाने की होड़ मची हुई है। कभी पूछा जाता है कि केंद्र सरकार के कितने अधिकारी पिछड़े वर्ग से आते हैं, कभी पूछा जाता है कि बजट बनाने वाले कितने अफसरों का ताल्लुक एससी, एसटी, ओबीसी से है। इसलिए आज मैं सबसे पहले आपको राजीव गांधी के एक इंटरव्यू के बारे में जानकारी देता हूं। यह साक्षात्कार उन्होंने एक हिंदी प्रमुख अखबार को साल 1985 में दिया था। इस इंटरव्यू में रा-, राजीव गांधी कहते हैं, दबे और पिछड़े वर्ग को यह सुविधा दी जाए, लेकिन इसके विस्तार से बुद्धुओं को, इसके विस्तार से बुद्धुओं को बढ़ावा मिलेगा, जिससे देश को नुकसान होगा। यह राजीव गांधी ने बोला। यानी राजीव गांधी कह रहे थे कि आरक्षण की वजह से इनकॉम्पिटेंट लोग काबिल लोगों का हक मार सकते हैं। जो नेतागण एससी, एसटी, ओबीसी और जातिगत जनगणना पर बड़ी-बड़ी आज डींगे हाँक रहे हैं, क्या वो बता सकते हैं कि स्वर्गीय राजीव गांधी ने ये स्टेटमेंट क्यों दिया था? अब मैं आपको थोड़ा और पीछे ले जाता हूं। वो दौर पंडित नेहरू का था और पंडित नेहरू के हवाले से अखबार ने लिखा था कि मैं नौकरियों में एससी और एसटी के लिए आरक्षण के खिलाफ हूं। ये पंडित नेहरू के हवाले से लिखा था, क्योंकि इसमें उनमें हीन भावना पैदा होती है। सवाल यह है कि जवाहरलाल नेहरू के विचारों से आज की कांग्रेस असहमत है। आज जब संसद में जाति जनगणना के बारे में जोर शोर से भाषण दिया जाता है, तो क्या कोई यह बता सकता है कि 1980 से 1989 तक मंडल आयोग की रिपोर्ट किसने उसको लटकाया? 1980 से 84 के तक इंदिरा गांधी देश की प्रधानमंत्री रही और 84 से 1989 तक स्वर्गीय राजीव गांधी के हाथ में देश की कमान रही। क्या यह सच नहीं है कि बाबा साहब अंबेडकर ने 1950 में पंडित नेहरू की कैबिनेट से इसलिए इस्तीफा दिया था क्योंकि वो सामाजिक भेदभाव के आधार पर से सहमत नहीं थे, यानी वो उन्हें लगता था कि पंडित नेहरू आरक्षण के विरोधी है। तो आज दूध का दूध और पानी का पानी आपके सामने है, इसलिए ये फैक्ट, ये फैक्चुअल कहानी बतानी आपको बहुत बहुत आवश्यक थी।